सियासत में ऐसा माना जाता है कि बीजेपी कार्यकर्ता आधारित दल है और इस दल की ताकत इसके कार्यकर्ता और नेता है, जो अपनी जिम्मेदारियों का बखूबी निर्वहन पूरी निष्ठा और समर्पण के साथ करते हैं। हाल ही में बीजेपी के प्रदेश उपाध्यक्ष जीतू जिराती ने प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा को एक खत लिखा है, जिसमें उन्होंने उनतीस विधानसभा सीटों को जिताने की ज़िम्मेदारी का ज़िक्र करते हुए विधानसभा चुनाव न लड़ने की इच्छा ज़ाहिर की है। वहीं अब जिराती की निष्ठा और संगठन सेवा की हर तरफ़ चर्चा हो रही है। न भोपाल से लेकर दिल्ली तक जिराती की जमकर सराहना भी की जा रही है। देखिए एक खास रिपोर्ट।
जीतू जिराती ने पेश किया संगठन सेवा का अनूठा उदाहरण। संगठन की दी ज़िम्मेदारी निभाने के लिए चुनाव न लड़ने का फैसला। प्रदेश अध्यक्ष को पत्र लिखकर चुनाव न लड़ने की जताई इच्छा। भोपाल से दिल्ली तक जीतू जिराती के समर्पण की चर्चा। एमपी की सियासत में एक तरफ़ जहाँ टिकट की चाह में नेता अपने संगठन को छोड़ने से भी नहीं कतरा रहे हैं तो वहीं दूसरी तरफ़ बीजेपी के प्रदेश उपाध्यक्ष जीतू जिराती ने एक ऐसा उदाहरण पेश किया है जो सियासत में सुचिता का परिचायक बन गया है। दरअसल जिराती ने एक खत प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा को लिखा है, जिसमें जिराती ने संगठन की दी ज़िम्मेदारी को निभाने के लिए विधानसभा चुनाव न लड़ने की इच्छा ज़ाहिर की है। वहीं अब जिराती के उठाए इस कदम की भोपाल से लेकर दिल्ली तक चर्चा है, जहाँ संगठन से जुड़े दिग्गज भी जिराती की पहल का स्वागत करते हुए इसकी जमकर सराहना कर रहे हैं। जीतू जिराती के सियासी सफ़र पर नज़र डालें तो जिराती अब तक कई महत्वपूर्ण जिम्मेदारियाँ संगठन के लिए निभा चुके हैं। जहाँ जिराती ने राऊ का पहला विधायक बनने में सफलता हासिल की थी तो वहीं जिराती भाजयुमो के प्रदेश अध्यक्ष भी रह चुके हैं। वर्तमान में जिराती प्रदेश उपाध्यक्ष की भूमिका में है, जहाँ संगठन ने उन्हें उनतीस विधानसभा जिताने की ज़िम्मेदारी सौंपी है। इन्हीं जिम्मेदारियों को शिरोधार्य मानते हुए जिराती ने विधानसभा चुनाव नहीं लड़ने का फैसला किया है। Bureau report, MP news, Indore.